हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके परिवार Study technique में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छी से कर रहे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि दोस्तों बुलाती है मगर जाने का नहीं। दोस्तों क्यों? क्योंकि ये आपका जो हिंदी का सेशन है, हिंदी का क्लास है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों अगर इस क्लास को आप देख लेंगे तो कोई भी एग्जाम होगा वहाँ पर आपको कम से कम पाँच से दस नंबर का क्वेश्चन यहाँ से फंसने वाला दोस्तों। तो इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों इस वीडियो के अंत में बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें हमने आपको बताई है, लास्ट में जो बताए हैं उसको तो देखना जरूर, उसको ज़रूर देखिएगा दोस्तों, उसको तो एकदम मत छोड़िएगा। इस वीडियो को शुरू में अगर नहीं देख रहे हैं, लास्ट वाला पार्ट जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। विशेष ध्यान दीजिएगा, अंतिम वाला पार्ट शुरू अगर नहीं देख रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन लास्ट वाला पार्ट जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं अपने क्लास को। तो देखिए दोस्तों ये हिंदी का है और किसी भी एग्जाम के लिए, हर एक एग्जाम के लिए आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं अपना क्लास। देखिए पहला क्वेश्चन देखा जाए तो क्या है कि हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं हिंदी वर्णमाला। देखिए दोस्तों यहाँ से हम पूरा चैप्टर क्लियर कराएंगे आपका वर्णमाला का। तो देखिए वर्णमाला किसे कहते हैं, तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। इतना आपको समझ में आया? किसके? वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं दोस्तों? वर्णमाला कहते हैं। तो अब आपसे कहा जाए वर्ण किसे कहते हैं, तो वर्ण किसे कहते हैं, तो भाषा की वह छोटी से छोटी इकाई जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, मतलब जिसको और छोटा नहीं किया जा सकता है, उसे क्या कहते हैं दोस्तों? वर्ण या अक्षर कहते हैं। यहाँ तक समझ गए आप लोग, ठीक। अब अगर कहा जाए कि वर्णमाला में जो वर्णों का व्यवस्था का क्रम है, तो वर्णों का व्यवस्था का क्रम किस आधार पर किया गया है, तो वर्णमाला में वर्णों को व्यवस्था जो किया गया, जो क्रम से लगाया गया है, वो उनके उच्चारण स्थान के आधार पर लगाया गया है। जैसे दोस्तों आप लोग पढ़ते होंगे ना, आप लोग आ आ, देखिए ये सभी आराम से बोले जाते। देखिए आ आ ई ई उ री ए आई ओ ओ, मतलब जो शब्द जो वर्ण बोलने में आसान थे उनको सबसे पहले कर दिया गया, और जो थोड़ा कठिन थे उनको और बाद, जो सबसे कठिन थे उनको सबसे लास्ट में। जैसे देखिए त्रा, त्रा क्या रहा था, छोटा बच्चा अगर त्रा बोलेगा तो नहीं बोल पाएगा, इसीलिए जो हम ये वर्णमाला का क्रम लगाया गया कैसे, उच्चारण स्थान के आधार पर या बोलने के आधार पर। जो आसानी से बोले जाते थे उनको पहले कर दिया गया, जो उससे बोलने में और कठिनाई थे उसको उसके बाद में, जो सबसे कठिन थे बोलने में उसको सबसे बाद में किया गया। यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखिए तो वर्णमाला समझ में आ गया, वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। तो वर्णमाला में हमारे क्या होते हैं, होते हैं स्वर और होते हैं व्यंजन, ठीक है।
अब एक चीज और आपसे पूछा जाता है कि वर्णमाला में कितने अक्षर होते हैं, तो वर्णमाला में होते हैं बावन अक्षर, ठीक। स्वर कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। व्यंजन कितने होते हैं? तैंतीस होते हैं, ठीक। तो वो पूछेंगे ग्यारह और तैंतीस तो हुआ भैया चौवालीस, तो आठ कहाँ गए? ठीक है, पूछा जाएगा कि आठ कहाँ गए, ठीक है। तो स्वर कितने हो गए? ग्यारह और व्यंजन हो गए तैंतीस, तो आठ कहाँ गए? अभी आठ को हम जुड़वाते हैं, कहाँ कहाँ से आठ होते हैं, ठीक है। आठ देखिए, आठ में क्या होता है, एक हमारा होता है संयुक्त व्यंजन, चार हो जाते हैं, और इसके बाद अभी और हम बताते हैं चार कहाँ से आते हैं, ठीक। चार हमारे एक अंक आहा और एक द्विगुण ढ ड ढ, ठीक, ये हमारे होते हैं। टोटल हमारे कितने होते हैं? बावन होते हैं, ठीक। तो देखिए स्वर ग्यारह होते हैं, व्यंजन कितने होते हैं? तैंतीस, टोटल चौवालीस इधर हो गए, आठ जो बचे वो आठ होते हैं कौन कौन? संयुक्त व्यंजन, और हमारे चार और होते हैं, बताते हैं अभी, ठीक है। देखिए पहले आप समझते हैं स्वर, ठीक है। तो स्वर अगर देखा जाए तो स्वर किसे कहते हैं? ऐसे वर्ण जो बिना किसी की सहायता से बोले जाते हैं उसे स्वर कहते हैं। स्वर तीन प्रकार के होते हैं, पहला हमारा होता है ह्रस्व स्वर, दूसरा हमारा होता है दीर्घ स्वर, तीसरा हमारा होता है प्लुत स्वर। ह्रस्व स्वर में बोलने में कम समय लगता है, जैसे आ हो गया, और दीर्घ स्वर में बोलने में उससे ज़्यादा समय लगता है, जैसे आ हो गया, और प्लुत स्वर में बोलने में सबसे ज़्यादा समय लगता है, जैसे मान लीजिए क्या होता है ओम। तो ये हमारा हो गया स्वर, स्वर खत्म हो गया। अब आ आ ओम, ये समझ में आ गया, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर समझ में आ गया यहाँ तक। आगे देखिए, स्वर तो आपका खत्म हो गया। अब देखा जाए व्यंजन, तो व्यंजन होते हैं कितने? तैंतीस। तो व्यंजन जो है हमारे तैंतीस होते हैं। व्यंजन में क्या होता है? का, ख, ग, घ, अंग, इसको हम कहते हैं क वर्ग। ऐसे च, छ, ज, झ, ञ को कहते हैं च वर्ग, ठीक है। टा, ठ, ड, ढ, अ को कहते हैं टा वर्ग। ता, था, दा, ध, न को कहते हैं पा वर्ग, ता वर्ग, और पा, फ, ब, भ को कहते हैं पा वर्ग। तो ये हमारे एक वर्ग में पांच अक्षर होते हैं, ठीक, एक दो तीन चार पाँच होते हैं। तो टोटल हमारे हो जाते हैं कितने दोस्तों? पच्चीस, ठीक, पच्चीस। और हमारा क्या होता है? या, या, व, र, ल, ये पच्चीस हो जाए, सॉरी दोस्तों यहाँ ये पच्चीस हो गए, और ये हमारे हो गए चार उनतीस, ठीक। और इसके बाद होता है सा, श, स, है, ये देखिए सा, स, स दिया, तो पच्चीस चार उनतीस चार या व र ल उनतीस हो गया, और स स स है जो हो गया उनतीस चार तैंतीस, तो टोटल तैंतीस आपको समझ में आया कौन कौन से होते हैं? का, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ड़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, ये हमारे पच्चीस हो गए। पच्चीस के बाद चार या व र ल उनतीस हो गए, फिर स स स हमारे कितने हो गए टोटल? तैंतीस व्यंजन हो गए। तैंतीस व्यंजन आपको समझ में आया। अब व्यंजन हमारे कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? ये चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। पहला होता है स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन, ठीक है। तो स्पर्श व्यंजन अभी आपको बताए हैं, का वर्ग, का ख ग घ च वर्ग च छ ज झ ट वर्ग ट ठ ड ढ अड़ा और पा वर्ग ता, ता वर्ग और पा वर्ग, ये हमारे होते हैं स्पर्श व्यंजन। ठीक है, स्पर्श व्यंजन किसे कहते हैं? ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते समय हवा या वायु हमारे वागिंद्रियों को स्पर्श करते हुए मुख से बाहर निकलती है, उसे हम स्पर्श व्यंजन कहते हैं। इसके बाद होता है हमारा दूसरा अंतस्थ व्यंजन। क्या होता है? अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन को अर्धस्वर भी कहते हैं दोस्तों। ठीक है, अंतस्थ व्यंजन को अर्धस्वर भी कहते हैं। और ये क्या होते हैं? या व र ल। ठीक, या व र ल, ये हमारे इसको अर्धस्वर भी कहते हैं। तो ऐसे व्यंजन जो क्या स्वर और व्यंजन के बीच में उच्चारित किए जाते हैं, मतलब ऐसे व्यंजन जो स्वर और व्यंजन मतलब जो अर्धस्वर के जो स्वर और व्यंजन के बीच में आते हैं या उच्चारण उच्चारित किए जाते हैं उन्हें अर्धस्वर कहते हैं, जैसे या व र ल। और दोस्तों होता है इसके बाद तीसरा हमारा होता है क्या? ऊष्म व्यंजन। तो यही देखिए आपसे पूछा गया ऊष्म व्यंजन। तो ऊष्म व्यंजन किसे कहते हैं? कि ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते समय मुख से गर्म वायु निकलती है उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। जैसे आप बोलिए अपना मुंह हाथ जो है अपने मुंह के पास लाइए, स स स है, देखिए मुख से गर्म हवा निकलती है, तो ये हमारे दोस्तों ऊष्म व्यंजन होते हैं। समझ में आया? एक और होता है संयुक्त व्यंजन। ये व्यंजन में कभी नहीं रखा जाता है लेकिन रखा भी जाता है। तो संयुक्त व्यंजन जो हमारे होते हैं ऐसे व्यंजन जो दो व्यंजनों को से मिलकर बनाए जाते हैं, जैसे श, त्र, ज्ञ और स्र। ये हमारा मिलकर बना है का प्लस सा से, ये मिलकर बना है ता और रा से, ये जा और या से, ये सा और रा से। तो ये हमारे होते हैं क्या दोस्तों? संयुक्त व्यंजन। यहाँ तक समझ में आ गया आपको? तो उम्मीद है कि यहाँ तक आपका क्लियर हो गया हो। तो ये क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आया कि हिंदी वर्णमाला में उस व्यंजन कौन से हैं? तो स स स उस व्यंजन है। अगर ये पूछा जाएगा चा छा जा झ चा छा जा झ ता था दा धा टा ठा डा ढा, तो ये हमारे कौन से व्यंजन हो जाएंगे? ये स्पर्श व्यंजन हो जाएंगे। क्लियर हो गया? चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए क्या है कि या र ल व व्यंजनों को क्या कहते हैं। तो अभी आपको हम बताए हैं क्या अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। स्पर्श व्यंजन में क्या उनसे होते हैं? क ख क वर्ग क ख ग घ ङ, च वर्ग च छ ज झ ञ, ट वर्ग ट ठ ड ढ अ त वर्ग त थ द ध न, प वर्ग प फ ब भ म। ऊष्म व्यंजन आपको बता चुके हैं कौन कौन से होते हैं। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है। अब देखिए यहां से समझ में आया। अब देखिए वर्णों का उच्चारण स्थान देख लेते हैं। क्या उच्चारण स्थान? तो वर्णों का उच्चारण क्या होता है, वर्ण कहाँ कहाँ से बोले जाते हैं। ठीक है, तो आप हम शुरू करते हैं स्वर से। देखिए स्वर में क्या होता है, आ आ, इन दोनों का होता है कंठ। ठीक, आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा, इनका क्या होता है, कंठ होता है। ठीक, ई और ई इनका होता है तालु, ठीक। और देखिए आगे क्या होता है, री, री का हमारा होता है, इसका होता है मूर्धा। क्या होता है दोस्तों, मूर्धा या मूर्धन्य जिसको कहते हैं, ठीक। यहाँ तक समझ आया। आ, आ का कंठ, ई, ई का तालु, री का मूर्धा। और दोस्तों एक और होता है उ और उ, इसका होता है दोनों का ओष्ठ, ठीक। अब देखिए ये ए पूछेंगे, ए और आई का कैसे क्या होता है, तो आ प्लस ई मिलकर के बनता है ए, यहाँ छोटी होगा दोस्तों, और आ प्लस ई मिलकर के बनता है ऐ। तो इसका क्या होगा, कंठ प्लस तालब, ए का हो जाएगा कंठ प्लस तालब, ए का भी कंठ प्लस तालब, क्या कंठ प्लस तालु, तो इसका हो जाएगा कंठ प्लस तालु, ए और ए का होता है कंठ प्लस तालु होता है, ठीक है, या कंठ तालु, कंठ तालब। आगे देखिए, अब देखिए अगर देखा जाए ओ और औ का बहुत बार पूछा गया दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ए आई और ओ का उच्चारण स्थान पूछता है। तो ओ देखिए आ और उ को मिलाकर बना बनता है ओ, और आ और उ को मिलाकर बनता है हमारा औ। तो इसका देखिए, इसका हमारा क्या हो जाएगा, आ का कंठ, उ का ओष्ठ, कंठोष्ठ, इसका कंठोष्ठ। तो ओ और औ का उच्चारण स्थान क्या होता है दोस्तों, कंठोष्ठ। तो ध्यान दीजिएगा, ठीक, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, इसका होता है। अब देखिए ऐसे देखिए आपका बताए थे अभी हम क वर्ग, तो क वर्ग कंठ होता है, च वर्ग का तालु होता है, ठीक है, तालु होता है, टा वर्ग का होता है मूर्धा, और देखिए ता वर्ग का होता है ए, हाँ चा तालु होता है, टा वर्ग का मूर्धा, और इसका होता है ता वर्ग का होता है दंत, और इसका बाद पा वर्ग का होता है क्या, ओष्ठ, ठीक है, पावर का क्या होता है, ओष्ठ। इतना समझ समझ गया आपका, पांचों का उच्चारण स्थान आपको पता होना चाहिए कहाँ कहाँ पर होता है। का वर्ग का क ख ग घ अंग, इनका कोई भी अच्छा अगर वर्ण आ जाएगा तो सबका उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, कंठ हो जाएगा। ऐसे च छ ज झ क्या हो जाएगा, तालु हो जाएगा। तो सबका आप लोग समझ गए। पा, पा वर्ग पा फ ब भ म, तो क्या हो जाएगा, सबका उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा हमारा, ओष्ठ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ तक समझ में आया। आगे देखिए, अब देखिए उच्चारण करते हैं तो आपके मुंह में, अब बोलिए क ख ग घ, आपके मुंह में कुछ कंपन टाइप का होता होगा। तो जिस वर्ण को बोलने से मुंह में कंपन होता है, जब कंपन होता है तो उसको क्या कहते हैं, घोष वर्ण कहते हैं, घोष। और घोष को ही सघोष कहते हैं, स घोष, घोष को ही सघोष कहते हैं, ठीक। मतलब जब किसी वर्ण को बोलें, जैसे च छ ज झ ञ, ठीक, तो अगर बोलने पर मुंह में कंपन हो रहा है, देखिए आप बोलिए गले में आपके कंपन हो जाए, जैसे बोले क ख ग घ ङ, तो आप बोलेंगे तो आपको ये समझ में आएगा। देखिए आप बोलिए अपने से, देखिए क ख ग घ ङ। देखिए क ख ग, ग में आपका कंपन शुरू हो गया, ठीक है। पहले और दूसरे में कंपन नहीं हुआ, लेकिन तीसरा और चौथा और पांचवें में कंपन हुआ आपके गले में, ठीक है। आप गले से बोले, आपके गले में कंपन हुआ, ठीक है। तो देखिए पहला और दूसरा वर्ण आपका क्या होता है, अघोष, और तीसरा चौथा पांचवा वर्ण क्या होता है आपका सघोष। सघोष को ही घोष कहते हैं, और अघोष के जगह पर अघोष आपको लिखा रहेगा, ऐसे लिखा रहेगा अ घो से अघोष आपको लिखा रहेगा सीधा सीधा, और सघोष के जगह पर घोष भी लिखा रहेगा और हमारा सघोष भी लिखा रहेगा। समझ में आया? अब देखिए तीसरा चौथा पांचवा वर्ण कौन सा है इसमें से जो आपका सघोष है। तो देखिए का खा ये दूसरा वर्ण हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चा पहला वर्ण हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चा छ हमारा क्या दूसरा वर्ण हो जाएगा। लेकिन म प फ ब भ म म, तो म हमारा क्या हो जाएगा, घोष वर्ण। समझ में आया आपको, अघोष वर्ण सघोष वर्ण। एक और होता है दोस्तों, उसको भी समझ लीजिए, अल्प प्राण, ठीक है, अल्प प्राण और महाप्राण, महाप्राण, ठीक है। अब देखो अल्प प्राण में अल्प मीन्स कम, प्राण मीन्स हवा, तो ऐसे वर्ण जिनको बोलने में हमारे मुख से कम हवा निकलती है उन्हें अल्प प्राण कहते हैं, और ऐसे वर्ण जिनको बोलने पर हमारे मुख से ज्यादा हवा निकलती है उन्हें महाप्राण कहते हैं। जैसे अब बताते हैं आपको, देखिए क, इनको आप बोल करके भी पता लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों बताते हैं अभी, देखिए क ख ग घ ङ, तो पहले वाले बोल रहे हैं कम हवा, कम हवा लग रहा है, दूसरे वाले में ज़्यादा हवा लग रहा है, तीसरे वाले में भी कम वायु निकल रही है, लेकिन चौथे वाले में ज़्यादा वायु निकल रही है, फिर पांचवें वाले में कम वायु निकल रही है, ठीक है। देखिए कैसे, देखिए क ख, तो भैया इसमें ज़्यादा वायु निकली तो भाई महाप्राण हो ही जाएगा, भैया ज़्यादा वायु लिखा नि-, निकला तो महाप्राण। फिर ग घ, तो मतलब भाई इसका मतलब क्या समझ में आया, एक तीन पाँच, एक तीन पाँच हमारा क्या हो गया अल्प प्राण, और दूसरा और चौथा वर्ण हो जाएगा क्या हमारा महाप्राण। समझ में आ गया आपको, ठीक है। अल्प प्राण मतलब आप अपने से बोल के चेक करें, क ख, ज्यादा वायु निकली खा में तो खा हमारा हो गया महाप्राण। इसको आप बोल कर भी लिख सकते हैं। ऐसा अगर आपको याद करना हो तो पहला तीसरा पांचवा वर्ण हमारा हो जाएगा अल्प प्राण, और दूसरा और चौथा वर्ण हो जाएगा क्या हमारा महाप्राण, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ देखिए ओ और औ किस प्रकार का वर्ण है, तो अभी हम आपको बता चुके हैं भैया ओ, ठीक है, किससे मिलकर बना है, आ और उ से। आ का उच्चारण स्थान होता है कंठ और उ का उच्चारण स्थान होता है ओष्ठ, ठीक है। तो कंठ प्लस ओष्ठ बराबर कंठोष्ठ, डी वाला हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तालव्य किसका होता है, ई का तालव्य होता है ई, और छोटी ई और बड़ी ई का तालव्य होता है। इसके अलावा देखिए दोस्तों किसका, इसके अलावा च वर्ग जो होता है, च छ ज झ इया, इसका भी तालव्य होता है, ठीक है, इतना समझ आया। और एक चीज और, इसका भी तालव्य होता है, इसका भी तालव्य पूछता पूछा जाता है दोस्तों। हाँ, इसका एक बार आप लोग समझ लीजिए। देखिए पूछा जाता है कि या व र ल, या का क्या होता है, या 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 का कंठ होता है, वा का दंतोष्ठ होता है, रा का लुंठित होता है और ला का हमारा होता है पार्श्विक। पूछा जाता है तो या का उच्चारण स्थान क्या होता है, कंठ, वा का दंतोष्ठ, रा का लुंठित। इसको लिख लीजिएगा, इतनी बार ये पूछा गया, दोनों ने बहुत इंपॉर्टेंट है। रा का उच्चारण स्थान लुंठित और ला का उच्चारण स्थान हमारा पार्श्विक होता है, ठीक, ये पूछा जाता है। इसके अलावा और ये पूछा जाता है दोस्तों, देखिए श स, ठीक है, स, तो आप ऐसे लिखिए हा, ठीक है, इसके बाद एम डी। अब देखिए के मतलब हा, हा का कंठ हो जाएगा, टी, टी से तालु का हो जाएगा आपका सा, ये कौन सा, सलजम वाला सा, सलजम वाले सा का आपका तालु हो जाएगा। एम मूर्धा हमारा हो जाएगा श, श षटकोण वाला, और ये श हमारा हो जाएगा दंती। आपसे पूछा जाता है कि सलजम वाले सा का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, तालु, षटकोण वाले सा का मूर्धा, दंती वाले सा का आपका क्या, क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका आपका हो जाएगा दंती, ठीक, क्लियर हो गया। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे देखिए दोस्तों आपका आ गया निह, नी पर उन उपसर्ग से संबंधित शब्द पहचानिए। तो आपको पहले समझना है उपसर्ग के किसे कहते हैं। तो ऐसे शब्द जो किसी किसी शब्द के प्रारंभ में आकर के उसके अर्थ को बदल देते हैं, जैसे ठीक है, जैसे मान लो क्या है, देखो नी, जैसे मान लो बंद है, बंद है तो उसमें नी लगा दिया गया क्या हो जाएगा, निबंध हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है नी पर उन में उपसर्ग शब्द पहचानिए, तो नी बंद परिजन, ठीक है, उनतीस। अब देखिए थोड़ा समझा देते हैं। जैसे मान लीजिए क्या होता है, जैसे देखिए आपका होता है प्रभाव, ठीक है, प्रभाव हो गया, लेकिन आपको यहाँ पर दुष लगा दिया गया, दुष, ठीक है, तो आ गया दुष्प्रभाव, प्रभाव था लेकिन अब की बार दुष्प्रभाव क्या है, उसका बुरा प्रभाव हो गया। तो ये सभी हमारे क्या हो जाते हैं, उपसर्ग हो जाते हैं। दोस्तों हिंदी में कितने उपसर्ग हैं, बाईस उपसर्ग हैं, इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, यहाँ पर क्या है, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है, तो मिठास में आस शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक। आस क्या होता है इसका, मीठा प्लस आस तो बराबर मिठास, ठीक। तो प्रत्यय किसे कहते हैं, ऐसे शब्द जो वाक्य के अंत में आकर के वाक्य के अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं तो क्या कहते हैं उसको, जो है प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ तक। चलिए आगे देखिए, योग रूढ़ शब्द कौन कौन से, कौन सा है।
अब देखिए दो शब्द होते हैं, एक रूढ़ शब्द होता है, एक यौगिक शब्द होता है, एक योग रूढ़ शब्द होता है। तो पहले समझते हैं रूढ़ शब्द, ठीक है। रूढ़ शब्द, रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जिनका, जिनका अगर तोड़ दिया जाए, जिनको अगर तोड़ दिया जाए तो उनका कोई अर्थ नहीं निकलता। जैसे आम, आम है, आम को अगर आप आ को अलग कर दो और माँ को अलग कर दो तो भैया ऐसा कोई अर्थ नहीं निकलेगा। तो ऐसे शब्द जिनको अगर अलग अलग कर दिया जाए, जिनके वर्णों को अलग अलग कर दिया जाए और उनको उन, उनका उसका कोई अर्थ ही ना निकले तो उसको क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द। जैसे नाक देखिए क्या है? रूढ़ शब्द है। पीला क्या है? रूढ़ शब्द है, ठीक है। समझ में आ गया, पहला समझ में आ गया रूढ़ शब्द, ठीक। आगे देखिए, इसके बाद हमारा क्या होता है, एक होता है यौगिक शब्द। अभी समझाते हैं दोस्तों, इसको समझा रहे हैं, टेंशन मत लीजिए। यौगिक शब्द ऐसे शब्द जो दो शब्दों से मिलकर बने हों और दोनों को अलग-अलग करने पर दोनों का अलग-अलग अर्थ निकलता है, उसको क्या कहते हैं? यौगिक शब्द। जैसे देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, घुड़सवार, घुड़ सवार मतलब घोड़ा पर सवार, तो घुड़सवार हो जाएगा। इसका दोनों अलग-अलग अर्थ निकल रहा है, ठीक। पहला दूसरा योग शब्द समझ में आ गया। तीसरा समझते हैं भैया, तीसरा हमारा योग रूढ़ शब्द। तो ऐसे शब्द जिनमें दो शब्द हों, दो शब्द हों लेकिन दोनों शब्द जो है किसी तीसरे अर्थ का बोध करा रहे हों, ठीक है। जैसे यहाँ देखिए लंबोदर, क्या लिखा है? लंबा है जिसका उदर, तो लंबा है जिसका उदर, तो वहां पर क्या हो रहा है कि गणेश, क्या हो रहा है दोस्तों? लंबा है जिसका उदर, किसका नाम आ रहा है? गणेश का नाम आ रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका योग रूढ़ शब्द, मतलब कि यहाँ पर दोनों का ये सेम अर्थ ना निकले, कोई अन्य अर्थ निकल जा रहा है, तो यहाँ योग रूढ़ शब्द हो जाएगा। समझ आ गया? चलिए क्लियर हो गया। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द आपको क्लियर होना चाहिए। आगे देखिए, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? पहले देखते सर्वनाम किसे कहते हैं। तो ऐसे वाक्य या ऐसे शब्द जो किसी संज्ञा के स्थान पर, जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं, सर्वनाम कहते हैं, ठीक। और हिंदी में सर्वनाम रट्टा मान लो भैया छह प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? पहला पुरुषवाचक, दूसरा निश्चयवाचक, तीसरा अनिश्चयवाचक, ठीक है, और दोस्तों चौथा संबंधवाचक, और पांचवा हमारा होता है प्रश्नवाचक, छठवां होता है हमारा क्या दोस्तों, छठवां हमारा होता है निजवाचक, ठीक। ये आपका पूरा सर्वनाम, आप इसको एक बार समझ लीजिएगा, ठीक है। पुरुषवाचक देखिए, ये फिर से करिए, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक, इसके बाद आगे आपका हो जाएगा निजवाचक। तो यहाँ से आपको निजवाचक सर्वनाम कभी कभी पूछ लेता है कि इसमें क्या होता है निजवाचक में, कि मैं अपने आप खर्च, मतलब कोई जब कर्ता खुद से ही कार्य करता है उसे हम क्या कहते हैं, निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, ठीक। तो देखिए यहाँ पर निश्चयवाचक सर्वनाम दिया, निश्चय मतलब कोई चीज़ हम निश्चय कर रहा है, तो क्या, कौन, कुछ है। अब देखिए क्या, क्या में हमारा क्या हो जाएगा, क्या भैया प्रश्नवाचक, क्या वह आया था, तो हमारा क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कौन आया था, अबे भैया कौन भैया क्या है, यहाँ पर हमारा क्या कर रहा है, ये भी प्रश्न पूछा जा रहा है, ठीक है। कुछ है, मुझे कुछ दे दो, मुझे कुछ खाने के लिए दे दो, तो ये अनिश्चय, निश्चित कुछ नहीं कर रहा भैया, मुझे कुछ खाने के लिए दे दो, तो निश्चित नहीं है, अनिश्चित है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। लेकिन यह घर मेरा है, यह किताब मेरी है, यह कलम मेरी है, ठीक है, ये तो यह क्या हो जाएगा, निश्चयवाचक सर्वनाम। समझ में आया, निश्चयवाचक, और ये हमारा हो जाएगा निश्चयवाचक, और ये दोनों हो जाएगा प्रश्नवाचक। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए क्या है, कारक के कितने भेद होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कारक के 8 भेद होते हैं, लेकिन संस्कृत में 6 भेद होते हैं, ध्यान देना। संस्कृत का 6 माना जाएगा, हिंदी का माना जाएगा 8। कौन, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में संबंध का की के रा री ने नानी ने अधिकरण में पेपर और संबोधन हे अरे भो। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसमें से पिछली बार टेट में पूछा गया था अपादान कारक। अपादान और संप्रदान में बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, अपादान और संप्रदान। अपादान मीन्स क्या होता है, कोई चीज अलग होना, जैसे पेड़ से पत्ते गिरना, छत से बच्चे का गिरना, या पेड़ से चिड़िया का उड़ना, ये सभी हमारा क्या होता है अपादान में अलग होता है, ठीक है। अपादान में कोई चीज की जो है वहां से अलग होती है, और संप्रदान में कोई चीज ऐसा है उसको दे दिया जाए दोबारा नहीं लिया जाता है, तो हमारा संप्रदान कारक होता है। ध्यान दीजिएगा। और करण है, थोड़ा सा समझिएगा, हर एक कारक को थोड़ा सा एक बार आप अपने इसको रिवीजन कर लीजिएगा। कारक के 8 भेद होते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों इसमें पूछा जाता है करण कारक, ठीक है, करण का, जैसे राम ने रावण को बाण से मारा, तो बाण हमारा क्या हो जाएगा, कर्ण, ठीक है, तो बाण हमारा क्या हो जाएगा, कर्ण, कर्ण कारक, ठीक है। किससे मारा, बाण से मारा, तो जहां पर से चिन्ह लग जाएगा वहां कर्ण कारक हो जाएगा, ठीक है। पत्ता पेड़ से गिरता है, से गिरता है तो पत्ता पेड़ से अलग हो रहा है, तो वहां अपादान कारक हो जाएगा, ठीक, ठीक है। राम ने श्याम को कलम दिया, ठीक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, संप्रदान कारक हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा समझिएगा, ठीक।
और इतना आप इसको क्लियर कर लीजिएगा। संबोधन का आप लोग जानते हैं, संबोधन कहीं भी रहेगा तो वहां पर ये क्या हो जाएगा, ऐसा चिन्ह आ जाएगा, तो ये संबोधन कारक हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्या देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयोग होता है। ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सबका वाक्य प्रयोग करना है। ठीक है, अब सबका वाक्य प्रयोग करेंगे तो आपका डी वाला आ जाए, आ जाएगा कि उसके प्राण पखेरु पखेरु उड़ गए। आप लोग इसका, इसको, इस वाक्य को बहुत पढ़े होंगे, उसके प्राण पखेरु उड़ गए, तो इसका प्राण भी कहीं भी आ जाएगा, प्राण हमारा क्या हो जाएगा, बहुवचन में प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसका आप लोग वाक्य प्रयोग कर लीजिएगा। इसका आपका जो है एक वचन में प्रयोग होता है, लेकिन इसका आपका एक वचन में कभी नहीं प्रयोग होगा, इसका हमेशा बहुवचन में प्रयोग किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है। अब देखिए, सुबह है, दोपहर, साँझ। सुबह हो रही है, दोपहर हो गई है, साँझ हो गई है, लेकिन आ दिन हो गया है, दिन हो गया है तो दिन हमारा हो जाएगा जो है पुल्लिंग शब्द। ठीक है, क्या हो जाएगा, पुल्लिंग शब्द। ठीक, समझ में आया। हिंदी में दो ही लिंग होते हैं, एक स्त्रीलिंग होता है, एक पुल्लिंग होता है। ध्यान दीजिएगा, संस्कृत में तीन लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग, ठीक है, पुल्लिंग और इसके बाद नपुंसकलिंग। इसको गलती मत करिएगा। ठीक, चलिए, और इंग्लिश में कितने हो जाते हैं, चार हो जाते हैं। हिंदी में दो, संस्कृत में तीन, इंग्लिश में कितने, चार हो जाते हैं। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं क्वेश्चन आगे। हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ऋषि का स्त्रीलिंग है, ऋषि का स्त्रीलिंग ऋषि हो जाएगा। और एक चीज आपसे पूछा जाता है, कवि का स्त्रीलिंग, तो ठीक है, तो क्या हो जाएगा, कवयित्री। ठीक है, इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा, कवि का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा, कवियित्री, कवयित्री। ठीक है, इसके लिए आप लोग गलती मत करिए, कवि का स्त्रीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जाने से पहले जरूर एक बार देख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए निम्नलिखित इकारांत शब्दों में पुल्लिंग शब्द चयनित। अब इकारांत शब्द किसे कहते हैं, ऐसे शब्द जिनका अंत बड़ी ई की मात्रा से होता है। बड़ी ई की मात्रा कैसे होती है, ऐसे होती, सॉरी दोस्तों, बड़ी ई देखो ऐसे होती है, इसकी मात्रा ऐसे, जैसे लिखे लिखा नदी, नदी में क्या है, ऐसे मात्रा लगाया गया है, तो ये इकारांत हो गया। पानी इकारांत, रोटी इकारांत, बकरी इकारांत। अब देखिए इसमें कौन सा शब्द पुल्लिंग है, रोटी खाई जाती है, बकरी नदी बहती है, बकरी अपना घास चरती है, लेकिन पानी क्या है, बहता है, तो पानी हमारा क्या हो जाएगा, पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए आगे देखिए, जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है। अब देखो पहले कहते हैं संधि, समझते हैं किसे कहते हैं संधि। तो संधि किसे कहते हैं दोस्तों, वर्ण, वर्णों के मेल को कहते हैं संधि।
ठीक है, वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। किसे कहते हैं? वर्णों के, वर्णों या अक्षरों के मेल को संधि कहते हैं। अब भैया समझ तो आ गया संधि किसे कहते हैं। जैसे मान लो यहाँ लिखा गया विद्या धन आलय, आलय बराबर आप लोग खूब पढ़े होंगे कि विद्यालय, ठीक है। अब देखो विद्या आ धन आ मिलकर बना गया हमारा आ की मात्रा, तो यही हो गया हमारा क्या, संधि हो गया। तो दोनों जगह पर हमारा क्या मिला है दोस्तों, वर्ण है। कुछ लोग कहते हैं अक्षरों के, वो शब्दों के मेल को संधि, नहीं, शब्दों के मेल को समास कहते हैं, शब्दों के मेल को समास कहते हैं और वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। तो विद्याधन आलय बराबर विद्यालय, ये संधि हो गया। अब पूछ लिया जाता है संधि कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन प्रकार के होते हैं। पहला हमारा क्या होता है, स्वर संधि, दूसरा व्यंजन संधि और तीसरा विसर्ग संधि। क्या होता है दोस्तों, पहला स्वर हो गया, दूसरा व्यंजन हो गया और व्यंजन दोस्तों समझ लीजिएगा, और तीसरा हो गया हम आपका विसर्ग संधि। ठीक है, ये तीनों आप लोग समझिए पहले। ठीक, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। जहां पर दो स्वर मिलते हैं और वहां पर एक दो, दो अक्षर जो स्वर होते हैं, दो स्वरों के मिलने से जो विकार, जो परिवर्तन आता है, जो मिलकर के नया शब्द बनता है, उसको क्या कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं। जहां पर दो व्यंजन या एक स्वर और एक व्यंजन के मिलने से जो संधि बनता है वहां पर हमारा व्यंजन संधि होता है। जहां विसर्ग किसे कहते हैं, जहां पर एक विसर्ग हो और उसके साथ चाहे एक स्वर हो चाहे एक व्यंजन हो तो मिलकर बनता है, वहां पर विसर्ग संधि होता है। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्वर संधि। स्वर संधि के कितने प्रकार होते हैं, पांच प्रकार होते हैं। ठीक है, इसके होता है पहला दीर्घ संधि होता है। ठीक है, पहला क्या होता है दोस्तों, देखिए ध्यान दीजिएगा, थोड़ा समझ लीजिए। पहला दीर्घ संधि होता है। ठीक है, दीर्घ संधि का में क्या होता है, कोई भी वर्ण रहेगा, जैसे छोटा आ रहेगा इसके साथ बड़ा आ आ जाएगा तो हमेशा इसका बड़ा आ हो जाता है। ठीक, इस टाइप का हमारा दीर्घ संधि होता है। ठीक, हमेशा छोटी ई बड़ी रहेगा तो हमेशा बड़ी हो जाएगा, छोटा उ बड़ा उ रहेगा बड़ा उ हो जाएगा, इस टाइप का रहेगा हमेशा। यहाँ पर बड़ा आ, बड़ा उसका मात्रा, दीर्घ मतलब होता है बड़ा और संधि मतलब संधि, <clears throat> तो हमेशा वहां पर कोई चीज बड़ा हो जाएगा। ठीक, इसके बाद दूसरा हमारा होता है दोस्तों गूढ़ संधि। गूढ़ संधि, गूढ़ का मतलब होता है उस दोनों का गुण उस वर, उस शब्द में दिखेगा। जैसे मान लीजिए जब आ प्लस ई, ठीक है। अब आ प्लस ई करेंगे तो क्या हो जाएगा, आपका ए आ जाएगा, ठीक, ए, तो ये आपका हो जाएगा गुण संधि, ठीक। जब आ प्लस ई करेंगे ए, तो आ मतलब हमारा होता है कंठ, ई मतलब होता है तालाब, और तालाब आप पढ़े ना अभी उच्चारण स्थान बताए हैं, इन दोनों का गुण हमारा ए में देखिए दिख रहा है ना, तो इसी को हम गुण संधि कहते हैं। समझ, समझ लीजिएगा, ये कोई नहीं बताया होगा दोस्तों, दोनों का गुण इसमें मिल रहा है, इसलिए गुण संधि होता है। अब देखिए आगे आगे क्या होता है आपका, तीसरा होता है आपका, तीसरा होता है आपका वृद्धि संधि। वृद्धि संधि इसमें दोस्तों क्या होता है, वृद्धि। इसमें दोस्तों जैसे आ और ए को मिलाएंगे तो हमारा ऐ बन जाएगा, ऐ और औ बन जाता है, ठीक है, आई बनता है और औ बनता है, बस दो ही चीज को जब, लेकिन जब ए और आई के साथ, ए और ओ के साथ मिलाएंगे तो आई और औ बनता है, हमारा वृद्धि संधि होता है। इसके बाद यण संधि में क्या होता है, या व र ल, कहीं पर अगर आपको दिख जाए आधा या पूरा कुछ भी दिख जाए तो हमारा यहाँ पर यण संधि हो जाएगा। जैसे दोस्तों सुधन आगतम बराबर स्वागतम, वो आ गया ना आपका, तो यहाँ पर यण संधि हो जाएगा। इसके बाद लास्ट में आपका होता है अयादि संधि, ठीक है। तो जहां पर आओ, ठीक है, आओ या आए आए दिख जाए, वहां पर आपका हो जाएगा दोस्तों आयादि संधि। दोस्तों इसका जब हम क्लास लेंगे तो अच्छे से वहां पर समझाएंगे, बस इतना आप लोग बेसिक समझिएगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या है, जगन्नाथ में किस संधि, जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है, तो यहाँ पर देखिए जगत धन नाथ बराबर जगन्नाथ, ता हमारा व्यंजन है ना हमारा व्यंजन है, तो क्या हो जाएगा, व्यंजन संधि हो जाएगा। समझ में आएगा आपको, तीनों संधियां आप पहचान लेंगे। विसर्ग संधि में क्या है, जैसे निह देखिए नामा है धन ते बराबर नमस्ते, तो, तो हमारा विसर्ग संधि हो जाएगा। दीर्घ, दीर्घ संधि आपका विद्या धन आलय बराबर विद्यालय, यण संधि सुधन आगतम बराबर स्वागतम हमारा हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, पुनर्जन्म में पुनर्जन्म का सही संधि विच्छेद क्या है, तो पुनः धन जन्म बराबर पुनर्जन्म, तो हमारा क्या हो जाएगा, इसका कौन सी संधि हो जाएगी, विसर्ग संधि हो जाएगी। चलो भैया आगे देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। देखिए राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है, निम्नलिखित में से सही उत्तर चुने। अब हम अगर काम आपसे करवाएंगे तो आपको कुछ मोटिवेट करेंगे तो आप काम करेंगे। तो जब किसी को हम किसी से काम करवाते हैं कुछ कह करके, उसको कहते हैं प्रेरणार्थक क्रिया, ठीक ठीक। तो ये हमारा उत्पत्ति के आधार पर क्रिया जो होती है, ये हमारा होती है प्रेरणार्थक क्रिया, ठीक। एक हमारा होती है, अ, संयुक्त क्रिया, एक नाम धातु क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया में किसी से हम काम करवाते हैं, जैसे राम ने, अ, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाया। एक हमारा होता है संयुक्त क्रिया। संयुक्त क्रिया में क्या होता है कि जैसे उसमें दो काम एक साथ हो, जैसे खाना पीना, हंसना रोना, ठीक है, घूमना टहलना, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये संयुक्त क्रिया हो जाएगा। और एक नाम धातु क्रिया होता है, ठीक है, क्या होता है, नाम धातु क्रिया हो जाएगा। नाम मतलब किसी संज्ञा सर्वनाम से, किसी संज्ञा सर्वनाम विशेषण से वहां पर क्रिया बनाए। जैसे बात से, बात हमारा क्या, बात से बतियाना, लात से लतियाना, हाथ से हथियाना, ये सभी हमारा नाम धातु क्रिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। नाम धातु मतलब किसी संज्ञा सर्वनाम या हमारा विशेषण से जब, जब क्रिया बनाई जाती है तो उसे नाम धातु कहते हैं। यौगिक क्रिया में दो क्रियाएं एक साथ, जैसे खाना पीना, हंसना रोना। इसके बाद प्रेरणार्थक क्रिया में क्या होता है, वर्क हमारा किसी से करवाया जाता है, जैसे राम ने लक्ष्मण से, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, प्रेरणार्थक क्रिया हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए इसके बाद पूर्वकालिक क्रिया क्या है, पूर्णकालिक नहीं दोस्तों, यहाँ पर पूर्वकालिक एक क्रिया होती है, पूर्णकालिक, पूर्णकालिक भी उसे कहते हैं, पूर्वकालिक भी कहते हैं। तो पूर्वकालिक क्रिया कैसे किसे कहते हैं, जैसे वह नहाकर स्कूल जाएगा, हम्म जाएगा, तो भैया स्कूल जाने से पहले क्या करेगा, नहाएगा। तो यहाँ पर नहा कर क्या हो जाएगी, पूर्वकालिक या पूर्णकालिक क्रिया, मतलब जब नहाएगा, पहले नहाएगा ना, नहाने का कार्य जब पूर्ण होगा तभी वो स्कूल जाएगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वह हमारा क्या हो जाएगी, ये पूर्णकालिक क्रिया हो जाएगी। अब देखिए एक हमारा होता है अकर्मक क्रिया, एक सकर्मक क्रिया होती है। तो एक में जिसमें कर्म होता है वो हमारा अकर्म, जिसमें कर्म नहीं होता अकर्मक क्रिया होती है, जिसमें कर्म होता है उसके हम क्या कहते हैं, सकर्मक क्रिया कहते हैं, ठीक। इतना आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग क्या है आगे देखिए। हाँ, उत्कर्ष का विलोम शब्द है, उत्कर्ष हो जाए क्या, अपकर्ष। उत्कर्ष क्या हो जाएगा, अपकर्ष। दोस्तों विलोम शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, विलोम शब्द आप लोग नहीं पढ़ो तो उसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, लास्ट में वीडियो देखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी वीडियो छोड़कर मत जाइएगा, लास्ट वाला पोर्शन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, सिर से पानी गुजर जाना मुहावरे का उपयुक्त अर्थ है, ठीक है। तो सिर से पानी गुजर जाना का इसका हो जाएगा सहनशीलता की सीमा टूट जाना, ठीक। यहाँ हमारा हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर भी सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, आंखों में गड़ना, ये मोस्ट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर कोई बता दे समझ जाए भैया। इसका आंसर दो है, एक मन में खटकना, एक वस्तु को पाने की उत्कृष्टता, उत्कृष्ट लालसा। तो इसका बी भी सही होगा, डी भी सही होगा। आपके एग्जाम में जो ऑप्शन दिया रहेगा, दोनों दिया रहेगा तो भैया दोनों में से कोई एक मानना है, लेकिन अगर एक ऑप्शन दिया रहेगा तो आप एक ही क्लिक करेंगे। चलिए आगे देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, तो अंत्याक्षरी, ठीक है, ये हमारा क्या है, शुद्ध बर्तन वर्तनी वाला शब्द है, एक वर्तनी का आता है। हाँ देखिए, निम्नलिखित में से वर्तनी अशुद्ध है उसे चयनित कीजिए। श्रृंगार बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है, श्रृंगार, श्रृंगार भैया इसे बनता है, लेकिन ये दो वाला हमारा हो जाएगा गलत। देखिए कवयित्री दोस्तों अभी हम वहाँ लिखे थे, थोड़ा सा वहाँ लिखने में कुछ छूट गया होगा हमको लग रहा है, कवयित्री था, ठीक है, ये होता है दोस्तों कवयित्री, हमने यहाँ पर मात्रा नहीं लगाया था शायद, ठीक है। तो ये हमारा कवयित्री, देखिए ये होता है कवयित्री, इसको तो आप लोग एकदम गांठ बांध लीजिएगा, समझ लीजिएगा। और ये उज्जवल श्रद्धा, लेकिन श्रृंगार यहाँ पर गलत है, श्रृंगार को तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखिए, हाँ अब देखिए यहाँ से वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए क्यों इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, क्योंकि सबसे ज़्यादा समस्या जानते हैं कहाँ होती है आप लोगों का, आप लोगों को जो कवि हैं, कवियों का जो रचनाएं हैं वो सब याद नहीं होता। तो उसके लिए हम क्या करें, क्या लाए हैं कि डेली का क्लास आएगा और डेली के क्लास के साथ में आपका डेली विलोम शब्द, पर्यायवाची, ठीक, अनेकार्थी शब्द और कुछ मुहावरे, कुछ अनेक, कुछ एक शब्द वाले, तो सबको हम क्या करेंगे यहाँ पर आपका रिवीजन कराएंगे। तो देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें से दोस्तों, पहले हम छाटे हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट कवि हैं उन्हीं को छाटे हैं। तो देखिए पहले आदिकाल के प्रमुख कवि, आदिकाल के प्रमुख कवि जानते हैं, तो आदिकाल में प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं क्या है। देखिए दलपति विजय खुमाण रासो, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा पूछता है कि दलपति विजय, दलपति विजय किसकी की रचना कौन सी है, या खुमाण रासो किसकी रचना है, या खुमाण रासो क्या है, पूछता है। खुमाण रासो प्रबंध काव्य है या हमारा महाकाव्य है या वीरगीत काव्य है या क्या है, ये हमारा पूछता है प्रबंध काव्य ये क्या है। तो क्या है हमारा खुमाण रासो, हमारा क्या है प्रबंध काव्य, क्या दलपति विजय खुमाण रासो प्रबंध काव्य। आगे देखिए चंदबरदाई क्या है, पृथ्वीराज रासो प्रबंध काव्य, ठीक। आगे देखिए तीसरा सारंगधर हमीर रासो प्रबंध काव्य। आगे देखिए नल सिंह विजयपाल रासो प्रबंध काव्य। आगे जगनिक परमाल रासो आल्हाखंड। ध्यान दीजिएगा प्रबंध काव्य इतने चार कितने हुए, ये हमारे हुए चार। जगनिक का पूछता है परमाल रासो क्या है, आल्हाखंड। आगे देखिए नरमर नरपति नाल बीसल देव रासो क्या है, वीर गीत काव्य है। आगे देखिए केदार भट्ट जयचंद प्रकाश वीर गीत काव्य है। आगे देखिए विद्यापति क्या है, संधिकाल, ठीक है, इनका क्या है, इनकी रचना का नाम संधिकाल, और ये हमारा आदिकाल और भक्तिकाल दोनों को मिलाकर कहा गया, ठीक है। अब इतना आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इस वीडियो को आप जो ये क्लास आती है अगर इसको आप रेगुलर देखेंगे तो इसको हम धीरे धीरे आपको एक करके याद करवा देंगे। बस आप वीडियो को डेली आप देखिएगा, लास्ट में यहाँ पर हम क्वेश्चन भी करवाएंगे और पूरा याद करवाने की जिम्मेदारी मेरी रहेगी दोस्तों, बस आपको वीडियो देखना है। अब देखिए आदिकाल का जो समय है वो हमारा एक हज़ार पचास ईस्वी से तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी, कितनी बार पूछा गया एग्जाम में कोई पता नहीं। नामकरण किसने किया था, हजारी प्रसाद द्विवेदी। इसको वीरगाथा काल भी कहा जाता है, अन्य नाम सिद्ध सामंत काल, अंधकार काल भी कहते हैं।
एक बार फिर से रिवीजन करेंगे। आदिकाल, आदिकाल कब से? 1050 से 1375 ईस्वी। इसको वीरगाथा काल भी कहते हैं। इसका नामकरण हजारी प्रसाद द्विवेदी दिए थे। आगे देखिए अन्य नाम क्या है? सिद्ध सामंत काल, अंधकार काल। आगे देखिए पूर्व मध्यकाल, इसको भक्ति काल कहते हैं, 1375 ईस्वी से 1700 ईस्वी तक का हमारा समय है। ये डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, ठीक। आगे देखिए उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल कहते हैं, 1700 लेकर के से लेकर के 1900 ईस्वी तक है। आधुनिक काल गद्य खंड कहते हैं इसको 1900 से ईस्वी से लेकर के आज तक है। अभी देखिए हम इसके एक एक भक्तिकाल के कवियों को कराएंगे, रीतिकाल के कवियों को कराएंगे, गद्य खंड के कवियों को, कवियों का आपको पूरा रचना बताएंगे, लेकिन पहले धीरे धीरे आपको समझिए, ठीक। पहले इतना, फिर इसके बाद धीरे धीरे हम इसमें कुछ ना कुछ नया ऐड करते रहेंगे। आगे देखिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं हमने लिया है, इसमें सभी रचनाएं नहीं लिए दोस्तों, बहुत छांट कर कम से कम रचना लिया गया है। बस पहले इतना आप पढ़िए, इतने को आप याद करिए, इसके आगे हम धीरे धीरे इसमें चेंज जो है आगे जोड़ते चले जाएंगे और आपको पूरा याद कराने की जिम्मेदारी हमारी रहेगी। देखिए सूरदास का रचना है सूरसागर, सूर पच्चीसी, सूर सरावली, साहित्य लहरी। कितना? सूरसागर, सूर पच्चीसी, सूर सरावली, साहित्य लहरी। दोस्तों अभी आगे और हम इसमें ऐड करेंगे, बस पहले इतना आप लोग याद करिए, ठीक। चारों आपको याद हो गया। आगे देखिए सुमित्रा नंदन पंत, चिदम्बरा, वीणा, स्वर्णधूल, युगवाणी, ग्राम्या, बूढ़ा चाँद। कौन कौन सा? चिदम्बरा, वीणा, स्वर्णधूल, युगवाणी, ग्राम्या, बूढ़ा चाँद। हरिवंश राय बच्चन, मधुशाला, क्या बोलूं क्या याद करूं, मधुकलेश, मधुबाला, ये सभी रचना, ये सभी रचना किसकी है? हरिवंश राय बच्चन की। मैथिली शरण गुप्त क्या है? भारत भारती, साकेत, जयद्रथवध, पंचवटी, यशोधरा। दोस्तों अभी मैथिली शरण की रचनाएं और ढेर सारी हैं, लेकिन अभी हम कम लिए हैं, इतना हम पहले आपको सब याद करवा देंगे, फिर इसके बाद आगे जो है और रचनाओं को लेंगे। जैसे देखिए, देखिए क्या है, यशपाल, दादा कामरेड, झूठा सच, ठीक। सुभद्रा कुमारी चौहान, झांसी की रानी, मुकुल, त्रिधारा, बिखरे मोची, बिखरे मोती। आगे देखिए केशवदास, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, बालकृष्ण, उर्मिला, वृंदावन लाल वर्मा, मृगनयनी। इस, इसको आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। आगे देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, कुकुरमित्ता, अनामिका परिमल, रामधारी सिंह दिनकर, उर्वशी, हुंकार, रेणुका, कुरुक्षेत्र। अभी इनकी बहुत ढेर सारी रचनाएं दोस्तों और इम्पोर्टेंट भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है, पहले आप इतना तो रटिए। आगे देखिए देवकीनंदन खत्री, चंद्रकांता, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, क्या आदिकला, अधखिला फूल, प्रिय प्रवास, रसकलश, प्रद पद्य प्रसून, वैदेही वनवास, ये हमारे क्या है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। एक बार पूछा गया था कि अयोध्या सिंह उपाध्याय का दूसरा नाम क्या है, तो हरिऔध। आपसे इसको आप लोग याद रखिएगा, एक बार ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था, ठीक है। आगे देखिए विष्णु शर्मा, आप सबको पता होगा, पंच पंचतंत्र, रामचंद्र, चिंतामणि, रश्मि, रश्मि, रश्मिमांसा और इनकी बहुत ढेर सारी रचना है दोस्तों। अभी इतना भी आप पढ़िए, दो ही गोस्वामी तुलसीदास की रचना जानते हैं आप लोग, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, दोहावली, कवितावली, गीतावली, बैराग संदीपनी, पार्वती मंगल, जानकी मंगल। आगे देखिए मुंशी प्रेमचंद की गोदान, गबन, रंगभूमि, कर्मभूमि, कायाकल्प, सेवा सदन, प्रेमाश्रय और वो दो बैलों की जोड़ी, बहुत कुछ था दोस्तों। पूस की रात है। अभी कितना आप लोग पढ़िए, जिनको कुछ नहीं आता है उनके लिए दोस्तों, जो जिनको सब कुछ याद हो गया है उनकी तो बात अलग है। आगे देखिए मलिक मोहम्मद जायसी की रचना क्या है, पद्मावत, चित्रलेखा, कहरनामा, आखिरी कलाम। जयशंकर प्रसाद की रचना प्रेम पथिक, तितली, कंकाल, इरावती, ध्रुव स्वामी, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, पथिक, झरना, आंसू, आकाशदीप, छाया, आंधी, इंद्रजाल, जन्मजय का नाम, यज्ञ कामायनी। ठीक, ये हमारे जयशंकर प्रसाद की रचना हो गई। आगे देखते हैं, हाँ, फणीश्वरनाथ रेणु का रचना मैला आंचल, वृंदावन ला, लाल वर्मा एक बार और हो गया दोस्तों, एक बार हमने यहाँ पर लिखा था मृगनयनी। आगे देखिए कबीर, बीजक, साखी शब्द, रामायणी। अभी महादेवी का, वर्मा का इसके आगे हम लेकर आएंगे। अब जितना है इसको आप लोग इसको एक आध दो बार जरूर एक बार रिवीजन करके देखिएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए गए हैं। अभी इसमें से और ज़्यादा दोस्तों आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखिए, अगर आपको क्या करना है, इस वीडियो को जो ये वीडियो डेली आएगी इसको आप डेली देखते जाइएगा तो आपको सब चीज़ें धीरे धीरे याद होगी। ये हम हर एक वीडियो में ऐड करते जाएंगे, पहले क्वेश्चन कराएंगे फिर ये लास्ट में इसको ऐड कर देंगे, तो ये आपको धीरे धीरे याद होती जाएंगी। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं, आगे हमारा क्या है इसमें। तो आप देखिए पर्यायवाची शब्द देखिए क्या है, नदी का सरिता, वाहिनी, तटनी, स्रोत सुनी, तरंगिणी, शैवालिनी, अपगा, शैलजा, सिंधुगामिनी, निम्नगा, लहरमाला, नदिया, तटिया, पयस्विनी। तटिया पूछ लेता है, सबसे ज़्यादा पूछता है तटनी, ठीक, तर और तरणी, तरणी और तटनी में अंतर पूछ लेता है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। आगे निशा, निशा मिश्र रात होता है, रैन, सरवरी, निशीथ, तमिस्त्रा, छपा, यामिनी, विभावरी, निशी, रजनी, रति, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। आगे देखिए नयन, नयन क्या हो जाएगा, प्रेक्षण, प्रेक्षण, विलोचन, ईक्षण, अंशक, नेत्र। पत्नी का हो जाएगा भार्या, दारा, सहभागिनी, गृहिणी, प्राणप्रिया, वधु, वल्लभा, बामा, धरणी, प्रिया, तीय, कांता, कांता कई बार पूछा गया दोस्तों, जोरू, बहु, कलत, अर्धांगिनी, बावंगी, पार्वती, गिरजा, गौरी, शैलसुता, अपर्णा, शैलजा, शिवानी, भवानी, दुर्गा। आगे पवन, बयार, पवमान, समीर, समीरण, समीर, मारुत, वात, वायु, अनिल। आगे देखिए दोस्तों आगे आपका क्या है, हाँ प्रकाश, प्रकाश का देखिए क्या है, ज्योति, दीप्ति, प्रभा, आलोक। फूल पर क्या है, पुष्प, कुसुम, गुल, सुमन, मंजरी, पुहुप। बादल का मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा। वारिद, पयोद, दा जहाँ हो जाएगा, दा मीन्स होता है देने वाला, वारिद, ठीक, पयोद, जहाँ दा आ जाएगा वहां मार दीजिएगा आप लोग बादल का। बलाहक, मेघ, जलधर, जल को धारण करने वाला, जलद, जल को देने वाला, नीरद, नीर को देने वाला, अम्बुद, अम्ब, ठीक है, अम्बुद, दा देखिए है, जहाँ दा आ जाएगा वहां पर क्या हो जाएगा, बादल हो जाएगा, ठीक, याद रखिएगा। आगे देखिए भ्रमर, भ्रमर का भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अली, मधुकर, द्युरेफ, मधुराज, भंवरा, मधुप। आगे देखिए दोस्तों बिजली का क्या हो जाएगा, चंचला, चपला, दामिनी, तड़ित। मछली का मीन, मत्स्य, झस, सफरी, जल जीवन। आगे देखिए मोर का नीलकंठ, मयूर, केली, सिखी, ध्वजी, हरी, शिखंडी। मेघ का हो जाएगा दोस्तों घन, बलाहक, अम्बुद, पयोधर, जीमूत। अभी देखिए दोस्तों बादल, देखिए दोस्तों यहाँ पर बादल और मेघ दोनों एक ही होते हैं दोस्तों, ठीक है, तो चाहे ये, लेकिन इसमें से ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दा वाला ध्यान दीजिएगा। आगे देखिए मृगेंद्र, हरि, नाहर, केसरी, केहरी, सिंह, शार्दुल, चित्रक। आगे देखिए चंद्रमा, चंद्रमा क्या हो जाएगा, सुधाकर, शशांक, राकापति, रजनीपति, निशी, निशानाथ, सुधांशु, निशापति, शशि, विधु, इंदु, मृगांक, कलानिधि। जंगल, विपिन, कानन, वन, अरण्य, अटवी, कंतार, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट पूछा था, अरण्य पूछा था, कई बार पूछा गया अरण्य, अरण्य मीन्स क्या होता है, जंगल होता है। अब देखिए आपका हो गया अनेकार्थी शब्द, ठीक है, जब एक शब्द के एक से ज्यादा अर्थ उसे अनेकार्थी शब्द कहते हैं, जैसे यक्ष, ज्ञानेंद्रिय, मंडल, रथ, चोपड़, पासा, धुरी, हुरिया। अरुण, गुलाबी, लाल, सूर्य, सिंदूर, सूर्य का सारथी। आगे अंबर, वस्त्र, आकाश, कपास, कस्तूरी, केसर, मेघ। आगे देखिए अर्क, अर्क, सूर्य, मदार का पौधा, इत्र, स्फटिक, काढ़ा, निष्कर्ष, सूर्य किरण। आगे देखिए, चलिए आगे देखिए अंक, गोद, गिनती का अंक, नाटक के अंक, चिन्ह, संख्या, ध्यान दीजिएगा अंक मोस्ट इंपॉर्टेंट पढ़ लीजिएगा। अक्षर, ब्रह्मा, विष्णु, अकरादि, वर्ण, शिव, धर्म, मोक्ष, गगन, सत्य, सभ्य, नित्य, नाश रहित, परमाणु। अंग, शरीर, अंश, शाखा, साधन, स्तन, शरीर का कोई अवयव, क्या हो जाएगा यहाँ पर अंग। अंग में दोस्तों क्या होता है, शाखा भी होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक। आगे देखिए दोस्तों ये पूरा हो गया आपका कंप्लीट। तो दोस्तों अगर किसी प्रकार का आपको कोई शिकायत या कोई सुझाव हो तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप या कंप्लेंट, इस नंबर पर व्हाट्सएप आप कर सकते हैं और यहाँ पर आप ईमेल कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन बटन है जो घंटा है उसको ज़रूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अभी ये थोड़ा सा प्रयास था एक छोटा सा, इसमें और ढेर सारी सब कुछ ऐड किया जाएगा। और जिम्मेदारी ये है कि हम एक घंटे में आपका जो हिंदी है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक, जो चीज़ें याद नहीं होती हैं उसको हम याद कराने की कोशिश आपसे क-, क-, मतलब उसको हम याद करा दें आपको कि वो चीज़ें याद हो जाएं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों इसको अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करें जिनका हिंदी कमज़ोर है। अभी इसमें हिंदी के साथ साथ हम जीएस या जीके की क्लासेस लेने, लेकर आएंगे जिसमें काफ़ी डिटेल से आपके साथ डिस्कशन करेंगे, जैसे हिंदी में कर रहे हैं उसी प्रकार से अन्य सभी क्लासों में करेंगे। ठीक दोस्तों, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्य-, धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।